देखिए, जहाँ तक सरकार की बात है कि नेक्स्ट PM हमारा कौन होना चाहिए, तो इस बार देश की जनता कुछ चेंज चाहती है, क्योंकि 10 साल से हम एक सरकार को देख रहे हैं और 10 क्या, अगर बीच के छोटे मोटे ड्यूरेशन को छोड़ दिया जाए तो आज़ादी के बाद हम आज कहाँ हैं और हमारे साथ में आज़ाद हुआ कमोबेश आगे पीछे चाइना, ये कहाँ पे स्टैंड करता है। तो अनडाउटेडली आज की डेट में इंडिया को अगर कुछ ज़रूरत है तो एक ऐसी गवर्नमेंट की जो डिसीज़न ले सके, क्योंकि डिसीजंस हमेशा ऐसा नहीं होता कि सारे लोगों को अच्छे ही लगें, लेकिन कुछ लोगों के अच्छे लगने और ना लगने का ही को हम ध्यान में रखते हैं। उसी का नतीजा है कि आज जो हमारा जो डेवलपमेंट अनडाउटेडली जो हो रहा है वो इम्बैलेंस हो गया है। 10:1 ऐसा कुछ चल रहा है। एक आदमी के पास जितनी वेल्थ है वो 10 लोगों के पास में है। तो इस सिनेरियो को चेंज करने के लिए ये ज़रूरी है कि देश का पॉलिटिकल सिस्टम भी चेंज किया जाए इस बार। तो हमने कई बार Congress को वोट दिया है या नेहरू परिवार जो कि वर्तमान में गांधी परिवार है, ये देश की सत्ता संभालते हुए आ रहे हैं, ठीक है। तो इस बार चाह रहे हैं कि अब एक बार Narendra Modi जी को भी मौका दिया जाए कि वो क्या कुछ कर पाते हैं। मॉडल के तौर पे हमारे सामने गुजरात है जो कि आज देश के लिए विकास का मॉडल बन चुका है। तो अगर मेरी पसंद के बारे में कहा जाए, ना मैं भाजपा की को वोट देना चाहता हूँ, ना मैं Congress को वोट देना चाहता हूँ। मैं Narendra Modi जैसे मजबूत व्यक्ति को वोट देना चाहता हूँ जो डिसीजन ले सकें, और उनका विकल्प आज की डेट में भारत के पास और कोई दूसरा नहीं दिख रहा है। देश के राजनीतिक गलियारे की बात करें या अर्थ जगत की बात करें तो जितना अच्छा मॉडल हमारे सामने Narendra Modi जी ने दिया है डेवलपमेंट का, समग्र विकास, वो इस समय अन्य कोई पार्टी देने में सक्षम नहीं दिखाई दे रही है। रिसेंट में राहुल जी ने 1600 करोड़ रुपए खर्चे करके हमारे सामने एक मॉडल रखा है जहां पे वो ये चीज़ दिखा रहे हैं, ठीक है, कि वो देश के 2 करोड़ युवाओं को रोज़गार देने जा रहे हैं। क्या उनको 2 साल लग गए, ये 10 साल लग गए उनको ये कैलकुलेशन करने में कि हमें कितने करोड़ युवाओं को रोज़गार देना है। अगली बार ट्राई करेंगे Congress को, अभी तो मोदी।